ओके गाइज, गुड मॉर्निंग। तो आज हम लोग देखेंगे पीएसआई के बारे में। पीएसआई का फुल फॉर्म है पावर सप्लाई इंस्टॉलेशन। और देखेंगे पावर सप्लाई इंस्टॉलेशन जो है, जो कि टीआरडी का एक पार्ट है, उसमें हम लोग को क्या-क्या करना पड़ता है, क्या उसमें एसएससी हैं, जेई हैं, उनका क्या ड्यूटीज़ है और कौन-कौन सा हम लोग के पास इक्विपमेंट होता है और क्या उसका स्पेसिफिकेशन होना चाहिए, क्या उसका मेंटेनेंस होगा। मतलब हम लोग पीएसआई का ओवरऑल जानेंगे। एज ए इंचार्ज यदि आप या फिर as a SSC as a PSI में यदि आप पोस्टेड होते हैं तो आपको क्या वर्क करना है, इस सब चीज़ के बारे में हम लोग यहाँ पे डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहले आपको जो जानना है वो है कि पीएसआई में कुछ हम लोग के सब स्टेशंस हैं, उनका नाम जानना होगा आपको। जैसे सबसे पहले हम लोग के पास ट्रैक्शन सब स्टेशन, इसको हम लोग शॉर्ट में बोलते हैं टीएसएस। फीडिंग पोस्ट है, इसको एफपी बोलते हैं। एसपी है, सेक्शनिंग पोस्ट बोला जाता है। एसएसपी फुल फॉर्म होगा सब सेक्शनिंग पोस्ट। उसी तरह से एक्सिलरी ट्रांसफार्मर, इसका शॉर्ट फॉर्म एटी है और पहले, आजकल यूज़ नहीं हो रहा, बूस्टर ट्रांसफार्मर भी यूज़ होता था, जिसका शॉर्ट फॉर्म आपको बीटी कहीं कहीं पे थ्रू आउट पीडीएफ में भी मिल जाए। तो देखिए यहाँ पे एक पिक्चर दिखाया गया है आपको, और ये पिक्चर जहाँ तक मुझे दिख रहा है, ये पिक्चर आपको किसी एसपी का है, ठीक है। यहाँ पे आपको ट्रांसफार्मर भी दिख रहा है, तो ये एसपी नहीं, ये आपको टीएसएस का पिक्चर दिखाया गया है। आगे बढ़ते हैं। आगे आपको दिया गया है कि एज ए एसएससी या फिर जेई आपको क्या काम करना है। तो यदि आप एज ए एसएससी या फिर जेई कहीं पर पोस्टेड होते हैं पीएसआई में, तो आप डायरेक्टली एई या फिर डीई या फिर डायरेक्टली कहें तो सीनियर डीई के अंडर आप आ रहे होते हैं, उनके कंट्रोल में होते हैं। और आपको पीएसआई का सारा मेंटेनेंस का काम देखना होता है। आपके जो भी सब स्टेशंस है, यदि वो अपना रेलवे का ऑन्ड है तो आपको उसका मेंटेनेंस देखना होता है। एसपी है, एसएसपी है, जितने सेक्शनिंग पोस्ट है वो सारा का मेंटेनेंस देखना होता है। आपको अपना डिपो के बारे में जानना होता है। तो बेसिकली जो आपका काम है वो है कि हमारा ओएचई को फीड मिलते रहना चाहिए, इसके लिए आपको काम करना है ताकि एक सब स्टेशन से आप ओएचई को फीड देते रहें। हम लोग रेलवे में पावर कहाँ से लेते हैं? रेलवे का कोई अपना तो पावर प्लांट है नहीं, तो रेलवे हमेशा कोई प्राइवेट फर्म या फिर कोई स्टेट ओन्ड इलेक्ट्रिसिटी बोर्ड से इलेक्ट्रिसिटी खरीदती है और उस इलेक्ट्रिसिटी को as a PSI staff आपको जो भी करना है मॉडिफाई वो आप करेंगे और आपका जिम्मेदारी है कि आप उसको कैसे ओएचई को फीड करेंगे। तो स्टेट बोर्ड से ख़रीदने से लेके ओएचई के वायर में फीड होने तक का जो भी रिस्पॉन्सिबिलिटी है वो आपके ऊपर है। तो आपको उसका इंस्टॉलेशन, मेंटेनेंस, ये सारे चीज़ों को देखना है।
अब देखिए, आपको यहाँ पे कोई इंस्टॉलेशन हो रहा है तो उसको सुपरवाइज करना होगा, ताकि जिस अकॉर्डिंग में उसका आपको सब कुछ मिला है उस अकॉर्डिंग से हो सके और वो एक बढ़िया सर्विस टाइम दे। आपको प्रॉपर कोऑर्डिनेशन रखना होगा बाकी लोगों के साथ, जैसे कि हमारा ओ के साथ तो सबसे ज़रूरी आपको रखना होगा क्योंकि आप उसको फ़ीड दे रहे हैं। आपको साथ में रखना होगा सिग्नल वालों लोग के साथ, क्योंकि आप सिग्नल को भी फ़ीड देते हैं थ्रू एटी। आपको साथ में जो हमारा जिस स्टेट बोर्ड या से हम लोग इलेक्ट्रिसिटी खरीद रहे हैं उसके साथ आपको अपना कोऑर्डिनेशन बना के रखना होगा। और जब भी ज़रूरत पड़े तो हम लोग को इस सब का असिस्टेंट लेना पड़ता है, क्योंकि आपको कभी ओ वाला बोलेगा कि नहीं मुझे यहाँ पे आ, कुछ चेंज करना है, कुछ मॉडिफाई करना है, मेरा वोल्टेज कम आ रहा है, मेरा वोल्टेज ज़्यादा आ रहा है, कहीं शॉर्ट सर्किट होने का चांसेस, ये सारी चीज़ आपको हैंडल करना है। कहीं ब्रेकडाउन हो गया तो ये सारी चीज़ आपको हैंडल करना है। कहीं उसको लग रहा है पॉसिबिलिटी है कि ब्रेकडाउन हो जाएगा तो आपको हैंडल करना है। ओ के लोग जाते हैं फुट पेट्रोलिंग में, वो आपको S P S S P को देखते हैं, वो आपके टी एस एस को देखते हैं, तो वो आपको इन्फॉर्म करेंगे कि आपके S S P S S P में आ, कोई प्रॉब्लम लग रहा है, तो आपको उसको जाके मॉडिफाई करना होगा। तो इसलिए आपको उसके साथ रखना है। सप्लाई अथॉरिटी के साथ इसलिए रखना है क्योंकि आपको कभी अपना डिमांड बढ़ाना है, कभी आपको लग रहा है कि सप्लाई वोल्टेज मेरा कम आ रहा है, कभी आपको सप्लाई जो दे रहा है उसमें कहीं ब्रेकडाउन आ गया, या फिर सप्लाई अथॉरिटी चाहती है कि नहीं हम एक घंटे के लिए आपको सप्लाई नहीं दे सकते, तो उस केस में वो आपको इन्फॉर्म करना चाहेगी। तो ये सारे चीज़ के लिए आपको सप्लाई अथॉरिटी के साथ भी अपना कोऑर्डिनेशन बना के रखना होगा। एज ए इंचार्ज आपको नहीं पता है कि कब मेरे सेक्शन में ब्रेकडाउन हो जाएगा, तो अपने स्टाफ को आपको हमेशा रेडी रखना है कि कभी किसी तरह का ब्रेकडाउन होता है तो हम उसको जाके तुरंत अटेम्प्ट कर सके और उसको तुरंत ठीक कर सके। और हम कभी नहीं चाहते हैं कि ब्रेकडाउन हो। ब्रेकडाउन होने से रेलवे को कहूँ बहुत ज़्यादा लॉस होता है, रेलवे को बहुत ज़्यादा लॉस होता है ब्रेकडाउन होने से, तो हम लोग कभी नहीं चाहते कि ब्रेकडाउन हो। और इसके लिए ज़रूरी है कि टेस्टिंग एंड मेंटेनेंस आपका सही टाइम पे होता रहे। तो जो भी आपका प्रोटेक्टिव रिले है, क्योंकि वही है जो आपको ब्रेकडाउन होने से बचाता है, तो आपको हमेशा प्रोटेक्टिव रिले जो है उसको फाइन एंड फिट रखना है। तो उसके लिए आपको टाइम टू टाइम उसका मेंटेनेंस करना है। कोई भी अर्थिंग बॉन्डिंग है तो ये सारे चीज़ों को आपको मेंटेनेंस को देखना है। आपके अंडर बहुत सारे स्टाफ होंगे तो वो सारे स्टाफ को आप ट्रेंड करेंगे। यदि आपको लगता है कि नहीं इसका कोई ट्रेनिंग शेड्यूल आने वाला है तो आप उसको ट्रेनिंग के लिए भेजेंगे, रिफ्रेशर कोर्स के लिए। आपको लगता है कि नहीं इस जगह पे हमको स्टाफ को मॉनिटर करने का ज़रूरत है तो आप अपने स्टाफ को मॉनिटर करेंगे, क्योंकि एज अ सुपरवाइज़र आपका ड्यूटी यही है कि आप अपने स्टाफ को मॉनिटर करें और अपने वर्क को मॉनिटर करें और वो दोनों के बीच में कोऑर्डिनेशन बनाएं।
कोई आपके जुडिक्शन में एक स्पेशल इंस्ट्रूमेंट आ रहा है, कोई टूल आ रहा है, तो उसका मेंटेनेंस का ऑपरेशन कैसे होगा और उसका टेस्टिंग कब करवाना है, ये सारे चीज़ों को आपको ध्यान रखना होगा। कोई स्पेयर पार्ट है आपके पास स्टोर में या फिर कुछ आपको चाहिए तो ये सारे चीज़ का ध्यान रखना होगा कि हमको कब क्या चाहिए। कोई स्टोर में ज़्यादा आपको लग रहा है कि ये पुराना होने वाला है, ये मेरे यूज़ का नहीं है, तो उसको आपको रिटर्न भी देना है। आपका पीरियोडिकल वेरिफिकेशन जो भी होता है वो चीज़ को देखना है कि पीरियोडिकल वेरिफिकेशन करवाते रहना, अकाउंट मेंटेन करके रखना है, क्योंकि कोई सामान चोरी नहीं होना चाहिए। आप यदि पीरियोडिकल वेरिफिकेशन अपने सामानों का नहीं करवाएंगे तो हो सकता है कि वो चोरी हो जाए, इसलिए उसका अकाउंट मेंटेन कीजिए, उसको वेरीफाई करते रहिए। अपने स्टाफ को जब भी रिक्वायर हो कि कोई सब स्टेशन है वहाँ पे रिमोट फेल हो गया है तो आपको टीपीसी से कॉल आएगा कि आप एक स्टाफ भेजें, वहाँ पे हमारा रिमोट फेल हो गया है, वहाँ पे मेन ऑपरेशन करना होगा, तो वहाँ पे अपने स्टाफ को मेंड करना होगा। तो इस चीज़ के लिए भी आपको तैयार रहना है, अपने स्टाफ को इस हिसाब से ट्रेन करके रखना होगा कि यदि कहीं ज़रूरत पड़े तो हम आपको मेंड करेंगे, तो आप वहाँ क्या ऑपरेशन क्या फंक्शन परफॉर्म करेंगे। जो भी इंस्टॉलेशन है आपके जुरिडिक्शन में, आइदर वो टी एस एस हो, एस पी हो, ग्रिड हो, ये सारे को आपको मंथ में कम से कम एक बार देखने का कोशिश करना है, मंथ में एक बार जाके देखना है। आप हमेशा अपने जो भी ऑफिसर्स हैं, जो आपसे सुपेरियर हैं, उसको हमेशा जो भी आप मूवमेंट कर रहे हैं, जो भी आपका प्रोग्रेस है, उसके बारे में इन्फॉर्म करके रखिए कि आप क्या नेक्स्ट करने वाले हैं, ताकि ज़रूरत पड़ने पे आप उसका असिस्टेंट ले सके। वो इन्फॉर्म होंगे तभी तो आप उससे असिस्टेंट मांग सकते हैं। इसके अलावे इसके अलावा यदि कोई ड्यूटी आपको असाइन किया जाता है अपने सीनियर्स के द्वारा तो आप उसे भी परफॉर्म करेंगे। आपको क्या किया जा सकता है जो आपके फील्ड का है। फॉर एग्जांपल यदि कहीं से कोई ट्रांसफार्मर को ख़रीदना है तो हो सकता है कि आपको बोला जाए कि जाके एक बार उसका चेक करके आओ, उसका टेस्टिंग हो रहा है और टेस्टिंग में तुम पार्टिसिपेट करो और देखो कि वो सही है कि नहीं। तो ऐसे केस में आपको जाना है। कोई भी चीज़ यदि आपको ड्यूटी असाइन किया जाता है सुपीरियर ऑफिसर से तो उस चीज़ को आपको देखना है। इसके बाद एक मिनिमम शेड्यूल है कि कम से कम आप एक महीने में कितना काम कर लेंगे। तो कम से कम आपको एक महीने में चार टी एस एस, चार स्विचिंग स्टेशन और एक ग्रिड स्टेशन जाके इंस्पेक्ट करना है। इंस्पेक्ट करना है, माइंड it, हम ये नहीं बोल रहे कि मेंटेनेंस करना है, मेंटेनेंस का शेड्यूल अलग हुआ, लेकिन ये आपको कम से कम वहाँ पे जाके इंस्पेक्ट करना है। ऐसे तो आपके जुडिक्शन में जितने चीज़ आ रहे हैं सबको एक बार जाके आप मंथ में इंस्पेक्ट कीजिए, लेकिन यदि आप नहीं पॉसिबल हो पा रहा है, नहीं कर पा रहे, तो कम से कम चार टी एस एस, चार एस पी और एक ग्रिड सब स्टेशन, इतना को आपको इंस्पेक्ट करना ही चाहिए।
तो ये तो हमारा हो गया कि हमको क्या ड्यूटी परफॉर्म करना है। तो बेसिकली हम लोगों ने ड्यूटी में क्या देखा, ड्यूटी में हमने देखा कि सबसे पहले आपको, आप सोचिए कि आप एक सुपरवाइज़र हैं, एज ए सुपरवाइज़र आप क्या करेंगे। एज ए सुपरवाइज़र आपका काम है कि आपके ऑफिसर और आपके स्टाफ और आपके वर्क, ये तीनों के बीच में रिलेशन बनाना। तो इसके लिए सबसे पहले आपको ऑफिसर्स यदि कुछ बोलते हैं तो उसको सुनना है। ऑफिसर जो भी आप कर रहे हैं उसको इन्फॉर्म करके रखना ऑफिसर्स को। ऑफिसर कोई आपको नया टास्क दे रहे हैं तो आप उस टास्क को परफॉर्म कीजिए। ऑफिसर्स आपके पास जो भी मूवमेंट है उसको आप उसे प्रोग्रेस रिपोर्ट बना के दीजिए। ये तो हो गया आपका ऑफिसर्स के साथ रिलेशन। आपको अपने वर्क के साथ रिलेशन रखने के लिए आपको टेक्निकली साउंड होना पड़ेगा। आप टेक्निकली साउंड रहिए, अपने स्टाफ को हमेशा ट्रेंड करते रहिए कि आपको कैसे काम करना है। आपको लगता है कि कहीं पे स्टाफ को स्पेशल ट्रेनिंग का ज़रूरत है तो आप उसको ट्रेन कीजिए। स्टाफ का रिफ्रेशर कोर्स होता है, आप उसको रिफ्रेशर कोर्स में भेजिए। स्पेशली आप उन लोगों पे ध्यान दीजिए रिफ्रेशर कोर्स में जो लोग को आप देख रहे हैं कि वर्क में एफिशिएंट नहीं है, उनको आपको जल्दी से जल्दी हो सके तो रिफ्रेशर कोर्स में भेजना चाहिए। आपको जितने भी मेंटेनेंस का काम है वो सारा कुछ देखना है, उसका इंस्पेक्शन करना है, तो कम से कम आपको मंथ में एक बार जितने भी आपके अंदर डिपो आते हैं, जो भी सब स्टेशंस आते हैं, पोस्ट आते हैं, वो सारे चीज़ों को आप एक बार जाके विज़िट कीजिए, वहाँ पे इंस्पेक्ट कीजिए सब कुछ सही है या नहीं, अर्थिंग बॉन्ड्स ये सारे चीज़ प्रॉपर हैं या नहीं, आप उसका अर्थ रेजिस्टेंस मापिए। आपको बाकी के जो डिपार्टमेंट है जैसे ओ है या फिर आपका सिग्नल है या फिर आपका सप्लाई अथॉरिटी जिससे हम लोग इलेक्ट्रिसिटी खरीदते हैं, तो उन सारे लोगों के साथ आपको बढ़िया कोऑर्डिनेशन बना के रखना है, ताकि जब भी ज़रूरत पड़े तो उस लोगों का हम लोग असिस्टेंट ले सकते हैं या उन्हें हम असिस्ट कर सकें। तो ये सारे टास्क हैं आपके। और साथ में आपको अपना जो जुरिडिक्शन है उसमें जो भी इक्विपमेंट है उसका सेफ गार्ड के बारे में भी सोचना है कि उसको सेफ कैसे रखना है, उसको मेंटेन कैसे करना है, उसका टेस्टिंग कब है, उसका इंस्पेक्शन कब है, ये सारे चीज़ों को आपको देखना है। अपना प्रॉपर ऑफिस का जो अकाउंट बुक है उसको मेंटेन करना है। तो ये तो हो गया हमारा ड्यूटी क्या है। लेकिन हमने इसमें एक बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट बोला कि आपको टेक्निकली साउंड होना पड़ेगा। तो टेक्निकली साउंड होने के लिए हम लोग को टेक्निकल्स जानने होंगे। तो उसके लिए सबसे ज़रूरी है कि आपके जुरिडिक्शन में क्या-क्या सामान आने वाला है उन चीज़ों के बारे में आप जान लें। तो चलिए इनके बारे में जानते हैं। तो सबसे पहले हम लोग देखते हैं ट्रैक्शन पावर ट्रांसफार्मर। अब ये ट्रैक्शन पावर ट्रांसफार्मर आपको कहाँ मिलेंगे? एज पर नेम ये ट्रांसफार्मर ही है, लेकिन ये जो है पावर ट्रांसफार्मर मतलब high voltage high current transformer है ये। और साथ में इसे हम लोग ट्रैक्शन के लिए यूज़ करते हैं, इसलिए इसका नाम ट्रैक्शन पावर ट्रांसफार्मर। ये आपको मिलेगा टीएसएस में। टीएसएस में हम लोग 132 केवी या फिर 220 केवी जो स्टेट इलेक्ट्रिसिटी बोर्ड है उनसे लेते हैं और वहाँ अपना ट्रांसफार्मर, जैसा कि आप फिगर में देख पा रहे हैं, ऐसा एक ट्रांसफार्मर को इंस्टॉल करते हैं और उस 132 केवी या फिर 220 केवी वोल्टेज को हम लोग 25 केवी वोल्टेज में ट्रांसफॉर्म करते हैं और वहाँ से वाया सी बी हम लोग फीड देते हैं ओ ई सी को। तो वहाँ पे हमको एक ट्रांसफार्मर मिलेगा। काफ़ी टाइम क्या होता है कि हम लोग अपना टी एस एस नहीं रखते हैं, अपने पास बस फीडिंग पोस्ट रखते हैं और एक ग्रिड सब स्टेशन बनाते हैं। ग्रिड सब स्टेशन मतलब एक ऐसा सब स्टेशन जो कि हमारा सेल्फ ऑन नहीं है, वो एक स्टेट इलेक्ट्रिसिटी बोर्ड ऑन करती है, उसका ट्रांसफार्मर है और वो हमको 25 के भी सप्लाई देती है। तो वहाँ पे भी ये पावर ट्रांसफार्मर होता है, ट्रैक्शन पावर ट्रांसफार्मर, लेकिन उसका मेंटेनेंस, उसका देख रेख जो भी है वो उस सप्लाई अथॉरिटी के पास होता है। हालाँकि हम लोग को वहाँ पे भी जाके इंस्पेक्ट करना होता है ताकि कोई ब्रेकडाउन ना हो जाए, तो वहाँ भी हम लोग इंस्पेक्शन के लिए जाते हैं, वहाँ भी सेम ट्रांसफार्मर मिलेगा। तो ये दो जगह पे आपको ट्रैक्शन पावर ट्रांसफार्मर मिलेंगे। तो आपको जैसा फिगर में देख पा रहे हैं, ट्रैक्शन पावर ट्रांसफार्मर एक तो वाइंडिंग और जो आपने देखा ये ऑयल कूल्ड होता है तो ऑयल तो रहेगा ही जो उसका मेन चेम्बर है। इसके अलावा आपको रेडिएटर मिल जाएगा, जैसा कि यहाँ पे देख पा रहे हैं आप, ये रेडिएटर है। आपको मार्शलिंग बॉक्स मिल जाएगा, मार्शलिंग बॉक्स ये आप देख पा रहे हैं, इसमें आपका स्विचेज होता है और आपका साथ में यहाँ पे आ, कुछ आपको डिस्प्ले मिल जाएंगे जहाँ पे हम लोग देख सकते हैं कि करंट सिचुएशन क्या चल रहा है। टेप चेंजर होता है, यहाँ पे देखिए ये जो आपको दिख रहा है ये टेप चेंजर है। इसके बाद आपको बुकोज रिले मिलेगा। बुकोज रिले जैसा कि आपको पता होना चाहिए कि कंजर्वेटर और मेन जो है ट्रांसफार्मर का चैम्बर, उसके बीच में एक पाइप जो दोनों को कनेक्ट करता है उसमें लगा हुआ होता है। इसके बाद ये एच बी बुशिंग है, आप एच बी बुशिंग ये है आपका, ये दोनों, तो ये सारा चीज़ यहाँ पे बताया गया है। यहाँ पे भी हमें एक ट्रांसफार्मर का एक फिगर दिखाया गया है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं और ट्रांसफार्मर का कैरेक्टरिस्टिक्स के बारे में जानते हैं कि एक ट्रैक्शन ट्रांसफार्मर का क्या-क्या कैरेक्टरिस्टिक्स है। तो जब भी हम लोग एक ट्रैक्शन पावर ट्रांसफार्मर खरीदने जाएंगे तो सबसे पहले इसका कैरेक्टरिस्टिक्स ये है कि ये अपने हाईएस्ट एफिशिएंसी पे तब चलता है जब ये 50% ऑफ फुल लोड पे ऑपरेट कर रहा होता है। माइंड it कि ये अपने हाईएस्ट एफिशिएंसी पे तब है जब ये अपने 50% ऑफ लोड पे ऑपरेट कर रहा है। और यदि इस ट्रांसफार्मर को ओवरलोड किया जा सकता है, मतलब अभी तो 50% पे मैक्सिमम एफिशिएंसी था, अभी तो 100% तक जाएगा, इसके बाद वो ओवरलोड होगा। तो यदि हम लोग इसको ओवरलोड करते हैं, तो यदि हम लोग इसमें 50% ओवरलोड देते हैं तो ये 50% ओवरलोड पे 15 मिनट तक ये ऑपरेट कर सकता है। या फिर यदि हम लोग 100% ओवरलोड कर सकते हैं, मतलब जितना इसका रेटेड कैपेसिटी है उससे दो गुना, उससे दो गुना यदि हम लोग वहाँ से पावर ले रहे हैं, उस पावर पे ऑपरेट करवा रहे हैं, तो ये पाँच मिनट के लिए ऑपरेट करता रहेगा और ये स्टेडी टेम्परेचर पर रहेगा, कंटिन्यूअस ऑपरेशन करता रहेगा। इसका जो बुशिंग होता है, ये bushing oil impregnated paper type होता है, इसलिए यहाँ पे आपको मिल रहा है ओ I P, इसका फुल फॉर्म है oil impregnated paper. Oil impregnated paper condenser type bushing with built in current transformer. और यहाँ पे करंट ट्रांसफार्मर भी लगा हुआ होता है। आपको बुशिंग पे ही एक छोटा सा छोटा सा एकदम मीटर मिलेगा जिस पे आपको करंट ट्रांसफार्मर का रीडिंग, करंट का जो रीडिंग है वो दिखाई देता है। तो उसको ऑपरेट करवाने के लिए करंट ट्रांसफार्मर वहाँ पे लगाया जाता है। ये प्राइमरी और सेकेंडरी दोनों साइड पे होता है। और अभी तो हमने देखा कि 100 परसेंट यदि उसको ओवरलोड कर रहे हैं तो 5 मिनट के लिए ऑपरेट कर सकता है, 50 परसेंट ओवरलोड करते हैं तो 15 मिनट के लिए ऑपरेट कर सकता है। अब यदि एक बार आप ओवरलोड कर देते हैं और आप फिर से उसको 10 मिनट के बाद फिर से ओवरलोड करते हैं तो ये ट्रांसफार्मर ट्रिप कर जाएगा, इसमें हाई टेम्परेचर हो जाएगा। कम से कम इसको तीन घंटे का इंटरवल चाहिए ओवरलोड को परमिट करने के लिए। मतलब अभी मान लीजिए कि हमने 100 परसेंट ओवरलोड किया और वो लगभग लगभग पाँच मिनट हुआ, पाँच मिनट को क्रॉस नहीं किया तो ट्रांसफार्मर ट्रिप नहीं करेगा। लेकिन यदि हम फिर दो घंटे के बाद ही फिर से ओवरलोड कर देते हैं तो हो सकता है ट्रांसफार्मर ट्रिप कर जाए, लेकिन तीन घंटे के बाद यदि करेंगे तो ये ट्रांसफार्मर ट्रिप नहीं होना चाहिए। ये इसका स्पेसिफिकेशंस है। काफ़ी बार काफ़ी बार हम लोग का ये शॉर्ट सर्किट होते रहता है ट्रैक्शन में। एक एवरेज यदि माने तो एवरेज हमें बताया जाता है कि 200 शॉर्ट सर्किट एक मंथ में होता है, जो कि डेड शॉर्ट सर्किट हो सकता है, जिसका वैल्यू आपका फोर्टी परसेंट से हंड्रेड परसेंट तक ओवरलोड करवाने वाला हो सकता है। ऐसा 200 शॉर्ट सर्किट या फिर अर्थ फॉल्ट आप कह लें, एक मंथ में होता है। तो इसके वजह से थर्मल और मैकेनिकल स्ट्रेस आता है। तो हमें ऐसा ट्रांसफार्मर चाहिए जो शॉर्ट सर्किट करंट को रिड्यूस कर सके और उसके लिए हमें इम्पीडेंस ज़्यादा चाहिए। तो इसलिए हमने इसका इम्पीडेंस लगभग बारह plus minus point zero point five percent specify किया हुआ है। एक हाई परसेंटेज इम्पीडेंस है जो कि twelve plus minus zero point five percent होता है। हम लोग यहाँ पे टेप चेंजिंग भी कर सकते हैं। टेप चेंज हम लोग क्यों करते हैं? टेप चेंज करते हैं हम लोग यदि हम लोग को सप्लाई अथॉरिटी साइड से जो वोल्टेज मिल रहा है वो वोल्टेज स्पेसिफाइड नहीं, वो कभी कम हो सकता है कभी ज़्यादा हो सकता है। तो हम लोग उस चीज़ को मेंटेन करने के लिए, ताकि मेरे आउटपुट में मुझे जितना वोल्टेज चाहिए जो कि 25 के वी है एवरेज, तो हमको 25 के वी मिलता रहे, इसलिए हम लोग टेप चेंजर का यूज़ करते हैं।
तो टैप चेंजर यहाँ पे जो होता है वो ऑफ लोड टैप चेंजर होता है। ऑफ लोड टैप चेंजिंग मतलब क्या है? ऑफ लोड मतलब है कि जब आपका ट्रांसफार्मर में पावर सप्लाई नहीं हो रहा होगा तभी आप उसका टैप को चेंज करेंगे। वही चीज़ जब हम लोग लोको का बात करते हैं तो लोको में हम लोग को ऑन लोड टैप चेंजर होता है, जो लोको का ट्रांसफार्मर होता है वो ऑन लोड टैप चेंजर होता है, इसलिए गाड़ी चलते चलते हम लोग उसका टैप चेंज कर सकते हैं जब पावर उसमें फीड हो रहा है, लेकिन ये ऑफ लोड है। अब यहाँ ऑफ लोड ट्रांसफार्मर में हम लोग प्लस टेन परसेंट तक या फिर माइनस फिफ्टीन परसेंट तक वोल्टेज को चेंज कर सकते हैं और ये पाँच परसेंट के स्टेप में होता है, फाइव परसेंट के स्टेप में। मतलब अभी मान लीजिए जीरो पे है तो एक बार प्लस फाइव जाएगा, फिर प्लस टेन जाएगा, उसी तरह से माइनस फाइव जाएगा, माइनस टेन जाएगा और माइनस फिफ्टीन तक हम लोग वोल्टेज को ले जा सकते हैं। ये परसेंटेज में मैंने बात की। मैक्सिमम एफिशिएंसी के बारे में मैं आपको पहले बता चुका हूँ कि ये fifty percent of full load पर ऑपरेट करता है। Temperature rise, temperature rise transformer का ऐसा है कि 50 डिग्री सेल्सियस से ज़्यादा आपका टेम्परेचर नहीं होना चाहिए। तो नॉर्मली 100% ऑफ ओवरलोड के लिए हम लोगों ने बताया कि पाँच मिनट तक सर्वाइव कर सकता है। वही 50% ओवरलोड करते हैं तो 15 मिनट तक के लिए सर्वाइव कर सकता है। लेकिन किसी भी तरह से यदि 50 डिग्री सेंटीग्रेड से वाइंडिंग रेजिस्टेंस ज़्यादा हो गया या फिर टेम्परेचर जो है वो 40% से ज़्यादा हो गया ऑयल के लिए, जो ऑयल का टेम्परेचर है वो 40% और जो वाइंडिंग का टेम्परेचर है वो 50%, तो ट्रांसफार्मर हो सकता है ट्रिप कर जाए। ऐसा हम लोग को स्पेसिफिकेशन बना के देना है कि यदि वाइंडिंग रेजिस्टेंस फिफ्टी परसेंट और ऑयल रेजिस्ट ऐसा हम लोगों को ट्रांसफार्मर बनाना है कि यदि ऑयल का टेम्परेचर फोर्टी परसेंट से ज़्यादा हो या फिर वाइंडिंग का टेम्परेचर कैसे मेजर करते हैं, रेजिस्टेंस मेजरमेंट मेथड से हम लोग उसको मेजर करते हैं, तो उसका टेम्परेचर 50 डिग्री सेंटीग्रेड से ज़्यादा हो जाता है तो ट्रांसफार्मर का सीबी ऑफ हो जाना चाहिए। अब कोई भी ट्रांसफार्मर जो बनता है तो उसमें हम लोग शॉर्ट सर्किट के वजह से जो थर्मल स्ट्रेस आता है उसको तो टेस्ट कर सकते हैं, लेकिन मैकेनिकल स्ट्रेस को टेस्ट करने के लिए जहाँ पे ट्रांसफार्मर बन रहा होता है उसके पास कोई सुविधा नहीं होता है कि उसका मैकेनिकल स्ट्रेस को टेस्ट कर पाए।
तो ये एक बहुत बड़ा प्रॉब्लम है कि हम लोग इसको कैसे ओवरकम करें। हालांकि हम लोग उनसे डिमांड करते हैं कि हमको इतना चाहिए, 200 शॉर्ट सर्किट हो सकता है पर मंथ, तो उस हिसाब से आप मैकेनिकल स्ट्रेस सह पाए वैसा ट्रांसफार्मर आप दे दीजिए। लेकिन वो चूँकि टेस्ट नहीं कर पाएंगे, इसलिए हम लोग एक एवरेज मान के रखते हैं कि टीएसएस है, टीएसएस में इसको लगा रहे हैं हम लोग, ट्रैक्शन को फीड देंगे तो इसमें फ्रिक्वेंट शॉर्ट सर्किट होते रहेगा। तो भाई आप मुझे ऐसा ट्रांसफार्मर दे दो कि ये फ्रिक्वेंट शॉर्ट सर्किट को सह पाए और ये ख़राब ना हो। अब कोई ट्रांसफार्मर जो होता है उसका rating normally normally twenty point twenty one point six M V A से लेकर थर्टी एम वी ए तक होता है। Twenty point twenty one point six से थर्टी एम वी ए तक उसका नॉर्मल होता है और इतने एम वी ए के लिए ये ऑयल नेचुरल एयर नेचुरल पे कूल हो जाता है। लेकिन हम लोग चाहे तो इसको, इसका रेटिंग बढ़ा सकते हैं। कैसे? यहाँ पे जो ऑपरेशन होता है ना, ये ऑयल नेचुरल एयर फोर्स्ड का भी हम लोग अरेंजमेंट करके रखते हैं। मतलब कूलिंग के लिए हम लोग एक्स्ट्रा फैन भी लगा के रखते हैं रेडिएटर के पास। आपने फिगर में देखा होगा, और नहीं देखा तो मैं एक बार फिर से आपको दिखाता हूँ फिगर में। देखिए यहाँ पे तो दिखाई नहीं दे रहा है, मैं आपको एक दूसरे फिगर में दिखाऊंगा। ये ट्रांस, ये देखिए यहाँ पे लगा हुआ है, इस साइड से दिख नहीं रहा है, ये सब जगह पे लगा हुआ होता है फैन। देखिए यहाँ नीचे, नीचे इसमें दिख रहा है, ये नीचे से फैन लगाया है इसमें। तो ये फ़ैन को जब हम लोग ऑपरेट करते हैं तो क्या होता है, फ़ैन जो है जल्दी से ट्रांसफार्मर को कूल करने में लग जाता है और टेम्परेचर राइज को रिड्यूस करने लगता है। तो इस तरह से करके हम लोग इसका कैपेसिटी को 40 परसेंट इंक्रीज़ कर सकते हैं। मतलब एक ट्रांसफार्मर कैपेसिटी यदि अभी हंड्रेड एम वी ए का था तो जब हम लोग उसको ओ एन ए एन पे ऑपरेट करें तो हंड्रेड एम वी ए, तो जब उसको ओ एन ए एफ मतलब ऑयल नेचुरल एयर फोर्स पे ऑपरेट करेंगे तो one hundred forty M V A तक हम उसको ऑपरेट करवा सकते हैं। अब ये ट्रांसफार्मर है तो ट्रांसफार्मर में बहुत सारे चीज़ होंगे, बहुत सारे एसेसरीज होंगे, तो उनका नाम दिया हुआ है। सबसे पहले बुकॉज रिले है, सिलिका जेल ब्रीदर है, ऑयल लेवल इंडिकेटर है, मैग्नेटिक ऑयल लेवल गेज है, टेम्परेचर इंडिकेटर है, बुशिंग करंट ट्रांसफार्मर है, प्रेशर रिलीज वाल्व है, ड्रेन एंड फिल्टर वाल्व है, प्रेस्ड स्टील रेडिएटर है, O I P condenser bushing है। ओ I P के बारे में मैंने भी बताया था आपको, याद है? Oil impregnated paper, terminal connector and necessary pipe works, ये सारे चीज़ एक ट्रांसफार्मर में होते हैं। तो एक एक एसेसरीज को, एक एक पार्ट को हम लोग देखेंगे आगे। तो फिलहाल इस लेक्चर को यहाँ ख़त्म करते हैं और मिलते हैं अगले लेक्चर में, जहाँ हम लोग ये सारे चीज़ों को डिस्कस करेंगे कि ये सारी चीज़ क्या-क्या होते हैं। चलिए, धन्यवाद।